हेलो फ्रेंड्स, आज की रेसिपी है सभी चीज़ से परिपूर्ण कि बनाना भी इजी, खाने में भी टेस्टी लगता है और सभी को पसंद भी आता है, झटपट बन के रेडी हो जाता है और घर के ही कुछ बेसिक सामान से आप आसानी से इस नाश्ते को बना सकते हो। तो फिर देर किस बात की, चलिए बनाते हैं। तो इस रेसिपी को बनाने के लिए सबसे पहले हमें लेना होगा एक पीस कच्चा आलू। कच्चा आलू को ग्रेटर से ग्रेट कर ले, कद्दूकस कर ले। उसके बाद पानी से एक से दो बार अच्छी तरह से धो लें। धोने के बाद जो भी स्टार्च रहेगा वो निकल जाएगा। तो आप इसमें डाल देंगे एक टुकड़ा गाजर, जिसको हमने ग्रेटर से ग्रेट कर लिया। बहुत ज़्यादा गाजर नहीं डाल, डालना है क्योंकि गाजर से हल्का सा मीठापन आता है। साथ में ही डालेंगे आधा कटा हुआ प्याज, थोड़ी सी कटी हुई धनिया पत्ती। धनिया पत्ती तो डालना ज़रूरी है क्योंकि खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। अब इसमें डाल देते हैं नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग और साथ में एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर की हल्का सा पीलापन लगे, बहुत ज़्यादा नहीं डालना है कि एकदम बहुत ज़्यादा उभर के पीलापन आ जाए। साथ में आधा चम्मच कच्चा जीरा डालेंगे। अब अच्छी रंगत के लिए इसमें डाल देंगे आधा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर। आप यदि तीखा खाना पसंद करते हो तो आप हरी मिर्ची भी काट के डाल सकते हो। आधा चम्मच धनिया और जीरा पाउडर डाल देंगे कि थोड़ा सा टेस्ट डिफरेंट आए, अच्छा लगे खाने में। तो अब क्या करेंगे, इन सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। आप देख सकते हो कि लुक कितना ज़्यादा सुंदर दिख रहा है, है ना, एकदम टेम्पटिंग अभी दिख रहा है कि देखते ही लग रहा है कि मुंह में पानी आ जाएगा। तो जैसे ही हमने इसमें नमक डाल दिया वैसे ही ये गीलापन हो गया, थोड़ा सा सब्जी से पानी निकल गया, छोड़ दिया है। तो अब क्या करेंगे, अब इसमें डाल देंगे आधा कप गेहूं का आटा। नॉर्मल जो हम लोग पराठा रोटी बनाते हैं ना, वही आटा है गेहूं का। साथ में ही जितना आटा डालेंगे उतना ही चावल का आटा डालना है। यदि आपके पास चावल का आटा नहीं है तो चावल के आटे की जगह आप सूजी डाल सकते हो, लेकिन दोनों की क्वांटिटी सेम रहेगी, आटा और चावल आटे की। और साथ में ही डाल देंगे दो चम्मच बेसन। बेसन डालने से क्या होता है कि टेक्सचर बहुत ही बढ़िया आता है चीले का। अब इन सारी चीज़ों को मिक्स करेंगे मसाला के साथ। एकदम सिंपल सी रेसिपी है लेकिन खाने में अच्छी लगती है। आप इसे केचप या फिर अचार या चाय किसी के साथ भी खा सकते हो, मतलब मीन सब्जी डालने की, सब्जी के साथ खाने की ज़रूरत नहीं है। तो अब इसमें क्या करेंगे, आधा ग्लास पानी डाल देंगे। पानी डाल के अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। स्टार्टिंग में पहले आधा ग्लास ही पानी डालेंगे, फिर ज़रूरत पड़ेगा उसी हिसाब से डालेंगे, क्योंकि सब्जी भी डली हुई है ढेर सारी, तो सब्जी से पानी तो छोड़ता ही है, तो गीलापन उसमें आ जाएगा, गीला हो जाएगा। अब एकदम घोल बन के रेडी हो गया। आप देख सकते हैं इसका टेक्सचर एकदम गीलापन भी आ गया है। तो चलते हैं फिर नाश्ता बनाने की ओर। तो आज हम इस नाश्ते को बनाएंगे छोटे से इस पैन में। तो पैन में क्या करेंगे, थोड़ा सा तेल डालेंगे, तेल डाल के चिकना कर लेंगे। अब आप सोच रहे होंगे कि मेरे पास तो ये पैन है नहीं, तो फिर मैं कैसे बनाऊं। तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं, आप तवे पे बना सकते हो या फिर आप कढ़ाई में भी बना सकते हो। कढ़ाई में भी बहुत ही अच्छा बनता है ये, अच्छी तरह से सिक जाता है। तो बहुत मोटा नहीं बनाना है, पतला ही बनाना है। तो दो चम्मच घोल डालेंगे।
अब एक साइड ऊपर का लेयर सीखने के लिए छोड़ देंगे। तो सीख चुका है तो आधा चम्मच तेल डालेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, थोड़ा सा ही। तो अब क्या करेंगे, अब इसे पलट लेंगे। आसानी से, बिल्कुल भी चिपकता नहीं है। आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छा लुक आया है, टेक्सचर भी बहुत ही अच्छा आया है, एक तरफ सिक चुका है। तो हल्का हल्का स्पैचुला से प्रेस करके इस तरह से सेक लें। अब ऊपर का भी थोड़ा सा ऊपर में भी तेल डाल देंगे। यदि ज़रूरत है तो डालें, नहीं ज़रूरत है, यदि कम तेल खाना पसंद करते हैं तो बिना तेल का भी बना सकते हो, ऐसा कुछ नहीं है। तो दोनों साइड बहुत ही अच्छी तरह से सिक चुका है, एकदम क्रिस्पी हो गया है, कलर भी चेंज हो गया है। तो इसे निकाल लेते हैं, बाकी का भी सेम ऐसे ही सेक लेंगे। तो एकदम हेल्दी टेस्टी सा नाश्ता बन के रेडी हो गया है। आप देख सकते हो बहुत ही अच्छा कलर आया है, टेक्सचर भी बहुत ही अच्छा आया है और एकदम मुंह में घुलने वाला नाश्ते की रेसिपी है कि जिसका दांत नहीं है वो भी आसानी से खा लेगा। आप इसे ठंडे में भी खाओगे तो बहुत ही एकदम सॉफ्ट नरम रहेगा। आप इसे अचार, चटनी, केचप किसी के साथ भी खा सकते हो। तो फ्रेंड्स, अगर आज की ये रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।